हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम integration का। तो हमें जो क्वेश्चन गिवन है वो गिवन है सी एस, यहाँ पे कंफ्यूज मत हो जाना, इंडिया में जो लिखते हैं हम कोसेक एक्स लिखते हैं, ठीक है। तो बाहर जो लिखा जाता है वो सी एस सी एक्स लिखा जाता है, दोनों तरीके से लिखा जाता है, आपको बस पता होना चाहिए, इसलिए मैंने सी एस सी लिखा, ठीक है। मैं सी एस सी लिखना प्रीफर करता हूँ, इतना कोसेक लिखने की जरूरत नहीं है, सी एस सी लिखो वही काफ़ी है, ठीक है। तो पहली बात पता चली कि कोसेक हो या सी एस सी लिखा हो एक ही बात है। आगे देखो आ, क्या देखा, cosec x cot x one plus cosec square x d x, इसको कैसे करेंगे। तो यहाँ पर देखो किसी का डेरिवेटिव कुछ दे रहा है क्या, कोसेक अगर को मैं, मैं मानता हूँ, हमेशा डिनोमिनेटर से सोचा करो, कोसेक को अगर मैं आ, मानता हूँ तो मुझे उसका डेरिवेटिव कोसेक का क्या होता है, negative cosec x cot x, वो तो न्यूमरेटर में लिखा हुआ, इसका मुझे पता चल गया सब्स्टिट्यूशन क्या होगा। यहाँ से सब्स्टिट्यूशन मुझे पता चल चुका है इसका क्या होगा, u is equals to cosec x। उसके बाद करते थे इसका डेरिवेटिव फाइंड, कोसेक एक्स होता है negative cosec x cot x d x। मेरा मेरा जो तरीका मैं हमेशा डी एक्स को फाइंड करने में बिलीव करता हूँ, तो डी एक्स ही फाइंड करो। अगर ऐसा नहीं करोगे तो फिर आगे कुछ क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिसमें रीअरेंज करना पड़ेगा क्वेश्चन में, इसलिए हमेशा डी एक्स फाइंड करने की आदत डालो। तो यहाँ से डी एक्स फाइंड कर लेंगे, बाकी के जो टर्म है वो डिनोमिनेटर में आ जाएंगे, नेगेटिव सी एस सी या cosec x cot x is equals to d x। तो हमारे पास दो चीज़ें मिली हैं हमें जो हम सब्स्टिट्यूट करने वाले हैं, एक तो u is equals to cosec है कोसेक एक्स और दूसरा d x is equals to d u over negative negative cosec है कोट एक्स। तो इनको सब्स्टिट्यूट कर दो गिवन क्वेश्चन में, जिसकी जगह कुछ नहीं मानना उसको एज इट इज रखते हैं। तो कोसेक है कोट एक्स की जगह कुछ नहीं माना, कोसेक एक्स की जगह तो हमने माना यू, तो यहाँ पे लिख देंगे यू, या तो ऐसे छोड़ दो क्योंकि ये टर्म्स बाद में कैंसिल भी हो जाएंगे। अगर लिखना है तो लिख दो, अगर नहीं लिखना है तो नहीं लिखो, ठीक है। Cosec x cosec x cot x, ठीक है। इस स्टेप में हम जो क्या करते हैं, जो गिवन फंक्शन है उसे दूसरे वेरिएबल के टर्म्स में ले जाते हैं। अगर सब्स्टिट्यूशन यूज़ कर रहे हैं तो कोसेक स्क्वायर की जगह लिख देंगे कितना, यू स्क्वायर। कोसेक एक्स की जगह यू है ना, तो इसका स्क्वायर भी करना तो यू स्क्वायर आ जाएगा। और डी एक्स की जगह हमने निकाला d u over negative cosec x cot x. अब यहाँ पे देखो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सेम है, तो इन टर्म्स को मैं कैंसिल कर दूँ, ये दोनों cancel, cosec x cot x, एक नेगेटिव साइन बचा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे एक गलती मत कर देना, ये वन ओवर यू स्क्वायर हो बचेगा, ना कि वन प्लस यू स्क्वायर। तो पहले ये जो नेगेटिव साइन है इसको उठा के मैं बाहर ले आता हूँ integration से, और यहाँ जो बचा था वो one plus one over one plus u square, साथ में डी यू, यही टर्म्स थे। अब इसका integration हमें फाइंड करना आता ही है। ये डिनोमिनेटर जो बन रहा है वो x a square plus x square type है। जब a square plus x square type होता है तो हम यूज़ करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन टेन थीटा का। तो यहाँ पे एक और सब्स्टिट्यूशन लेंगे, u is equals to tan theta, उसके बाद डेरिवेटिव, टेन का डेरिवेटिव होता है सेक स्क्वायर थीटा और डी थीटा, ठीक है। इन दोनों सब्स्टिट्यूशन को उठा के इसमें पुट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा आगे integration one over one plus u की जगह पुट करो टेन थीटा, तो ये स्क्वायर है तो टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, टेन स्क्वायर थीटा लिख देंगे यहाँ पे। और डी यू की जगह है sec square theta d theta, sec square theta d theta. अब ये जो one plus tan square theta होता है ये तो पाइथागोरियन आइडेंटिटी है, पाइथागोरियन आइडेंटिटी है जिसकी वैल्यू होती है one plus tan square theta जो होती है वो पाइथागोरियन आइडेंटिटी है, ये होता है सेक स्क्वायर थीटा के बराबर। तो मैं इस चीज़ को उठा के यहाँ पे पुट कर दूंगा अगेन, ट्रिग्नोमेट्री में पाइथागोरियन आइडेंटिटीज हो तीनों और रेसिप्रोकल फंक्शन, ये याद होने ही चाहिए, ठीक है। अगर ये याद है तो फिर उसके बाद क्वेश्चन में कुछ ज़्यादा रह, रह नहीं जाता। ये दोनों चीज़ें याद कर लो अच्छे से, कभी भी ट्रिग्नोमेट्री में दिक्कत नहीं आएगी। सेक स्क्वायर से सेक स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो केवल वन बचा, वन डी थीटा। अब थीटा के रेस्पेक्ट में integration कर रहे हो इसलिए थीटा आएगा। अगर डी एक्स होता तो एक्स आता, डी वाई होता तो वाई आ जाता। यहाँ पे इस तरह की मिस्टेक नहीं करनी है, बस ध्यान रखना। प्लस सी, सी क्या है? Integration कांस्टेंट। अब देखो हमारा जो क्वेश्चन था किसके टर्म्स में गिवन था, ध्यान से देखो, एक्स के टर्म्स में, एक्स आ रहा है तो आंसर भी एक्स के टर्म्स में होना चाहिए। तो यानी पहले थीटा को चेंज, देखो यहाँ से थीटा निकालो, कहाँ से निकलेगा, यहाँ से, जहाँ पे एज्यूम करा था हमने, तो थीटा हो जाएगा टेन इनवर्स, तो उस तरफ ले जाएंगे टेन इनवर्स को, tan inverse u is equal to theta, इसको पुट कर दो यहाँ पे, नेगेटिव टेन इनवर्स थीटा की जगह ये आया u plus सी। अभी भी x के टर्म्स में नहीं आया आंसर हमारा, तो u की जगह कुछ अब होगा, ऊपर देखो u की जगह हमने माना था कोसेक x, u की जगह था कोसेक x। अब हमारा जो आंसर है वो x के टर्म्स में आ जाएगा। यहाँ पे लिखेंगे cosec x C S C x plus c. ये आंसर है इस integration का जो हमें गिवन था, negative tan inverse cosec x plus c. I hope आप लोगों को ये समझ आया होगा, ठीक है। मैंने बहुत ही आसान तरीके से जो भी सब्स्टिट्यूशन है उसको लगा के दिखाया, प्रॉब्लम को सॉल्व किया है। अगर, अ, वीडियो पसंद आई, अ, तो ला-, अ, सब्सक्राइब जरूर कर देना और स-, अ, शेयर करना तो बनता ही है। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।